दोस्तों आज का वीडियो जो है वो है house construction पे कि जब हम गर बना लेते हैं तो हर गर में एक समस्या जुरूर देखी जाती है वो है cracks मतलब हर जगा कोई भी गर होगा ऐसा गर कोई नहीं है जिसमें crack ना दिखें तो crack के आने का reason क्या होता है उतको हम सही कैसे कर सकते हैं और basic आप रो सकते हो वो सब में आज आपको बताने वाला सामने आप crack देख रहे हो काफी किसम के crack होते हैं आपने देखा होगा vertical भी होते हैं लंबे होते हैं horizontal होते हैं मतलब ऐसे लंबाई में और ऐसे diagonal type एक crack क्यों आते हैं इसका क्या reason है वो सब आज में आपको clear करूंगा और यह भी बताऊंगा कि हम उसको कैसे सस्ते में सही कर सकते हैं और वो कौन से crack हैं जो हारम फुल नहीं है गर के लिए और जो कौन से dangerous होते हैं यह depending करता है crack की width की width उसकी कितनी है देखो 0.1 mm भी होते हैं और 6 mm तक से 10 mm तक भी crack होते हैं तो सबसे खतरना crack कौन से होते हैं वो ह के गर के लिए कि नहीं मैं अगर ऐसे अपने experience से बताएं जहां ऐसे भी जो है जो 3 mm से छोटा crack होता है कुछ जगा उपे वो हारम फुल नहीं है आपके गर के लिए वो acceptable है कोई दिक्कत नहीं है बस वो आपकी थोड़ा देखने में खराब लगेगा दिवार पे लेकिन वो इतना हरम फुल नहीं होता है लेकिन जो 4 mm से बड़ा crack होता है वो हरम फुल आपके गर के लिए हो सकता है यह सामने आप देखरे हो जो crack एक किस बज़ा से आया है में लिए ऐसे crack तीन रिजन से आते है एक तो आपने जो मोटार बनाया है उसकी ratio proper नहीं रखिया जैसे हम plaster के crack होगे यह proper curing नहीं आपने की तो वो भी main cause हो सकते है ऐसे crack मोचली हर गर में देखे जाते हैं जैसे आपने देखा होगा कि spider जैसे जाला जैसे मुंत है तो वैसे crack बन जाते हैं वो भी curing आप proper वेसे नहीं करोगे तो वो crack भी हो सकते हैं mainly जो खतरना crack हैं वो मैं आगया भी अच्छे से बताता हूँ आपको पहले यह basic देख लो ऐसे crack अगर आपके घर में दिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है इतनी इंसे डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यह इतने harmful crack नहीं होते हैं क्योंकि जो तीन हमें सुछ छोटा crack है वो basically इतना harmful आपके लिए नहीं होग लेकिन जो बड़े crack होंगे वो dangerous हो सकते हैं और उनको हम proper way से सही कैसे करते हैं सामने आप जो crack देख रहे हो जो मैं बात कर रहा है थोड़ी ज़र पहले यह होते हैं proper way से curing नहीं की यहां आपकी sand अच्छी ना हो और यह जो crack है यह भी settlement का reason हो सकता है settlement यह आपका जो bond करने वाला था जो dangerous crack गर के लिए रहते हैं उनको सही कैसे करते हैं और आते कैसे हैं वो में बात start करते हैं ऐसे crack आपने mostly घर में देखे हूंगे ज़्यादा गरी crack दिखते नहीं है लेकिन जहां दिखते हैं तो यह बहुत ज़्यादा खतरना crack है और इनको सही करने का तरीका आगे होते हैं दोनों के बीच यह क्या reason होता है और कभी कबार तो ऐसे भी दिखते हैं मतलब ऐसे दिखेंगे और सीधे मतलब वो वाल के नीचे तक जाते हैं mostly वो crack का reason क्या होता है और यह बहुत बड़ी चिंता है वो reason हो सकता है आपका नीचे settlement हुई है मतलब नीचे जो जगा थी वो बैठ गई है अगर आपकी soil थी कोई cotton soil थी वो swell हुई है यह contract हुई है temperature genesis से उसका reason हो सकता है यहां क्या हो सकता है आपने plinth protection नहीं provide की है और पाणी अंदर गुस गया और यहां से set मतलब यह plinth beam थोड़ा बैठ गया और यह दिवार इसके स यह mainly reason रहता है essay cracks का और यह बहुत ज़ादा खतरनाग चीज़ है अगर ऐसे आपके गर में crack देखें तो वो खराब चीज़ है उसको सही करना जरूरी है तो इसको सही करने के लिए क्या है सबसे पहले जो crack आपको देखो ऐसे possible हो तो आपको वहां consultant मिलते है जो crack को सही करते ह है जिनका काम ही यह है उनसे अगर आप करवा होगी तो best है लेकिन अगर मैं आपको alternate बताऊं वहां possible नहीं है तो doctor fixit का दो type के chemical आती है एक होता है x paste आपको ओपर photo pic दिखरी होगी एक होता है shrinkage paste यह दिखते तो कैसे हैं जैसे बाल पूटी नहीं होती वैसे होते हैं यह market से मिल जाते हैं इसे ज्यादा cost leave नहीं है इसको लगाने से क्या करोगे आप पहले क्या करने है यहां crack है उसको proper way से यहां तो वहां grinder available है उसको थोड़ा थोड़ा काड़ दो अंदर तक गहरा कर दो यहां तो उसको proper way से साफ कर लो अंदर पानी मार लो उसको अच्छे से rub कर लो वो कर लिया उसके बाद उसको जैसे पानी मार लिया थोड़ी देर उसको रहने देर दस मिनिट बाद क्या करना है एक space आपकी जो होगी वह पुटे की तरा होगी उसको अच्छे से अंदर गुसा देना है एक liai गुसा लिया चार से 6 गंटे तक उसको सुछने देने फिर ठोड़ा जो space थोड़ी जो ओर बची होगी उसमें दूसरी liai उसमें डालनी है फिल कर देनी आँए अच्छे तापर व वो अच्छी होती है वो कर दोगे फिल तो आपके crack proper way से सही हो जाएंगे ठीक है और दूसरे type के जो crack देखे जाते हैं क्या होता है ये column आगे आपका और ये दिवार आगे बीच में दोनों के joint में crack देखने को मिलता है जैसे plaster हो जाता है यहां अभी दिवार हुई है तो crack दि ये हो गया है तो इसको सही कैसे करेंगे एक wire mash आती है जैसे मुर्गा जाली जिसे बोलते हैं ऐसे दोनों तरफ तीन तीन इंच चड़ा देनी है ये मुर्गा जाली ऐसे जो आपने देखी होगी सबने वो market में आपको मिल जाएगे दोनों तरफ चड़ा लेनी है उसके बाद इसके उपर plaster करना है तो आपको ये cracks नहीं दिखेंगे ठीक है और एक और crack आपको दिखते हैं जैसे window है window से ऐसे ऐसे crack निकले होते हैं ये भी मतलब एक लगा लो settlement का ही है इससा है कि क्या होता है जो दिवार का load होता है वो कहीं जादा हो जाता है कभी कम हो जाता है तो उसकी बज़ए से ये cracks mostly देखने को मिलते है ठीक है इसको avoid कैसे करना है कि column provide मतलब मैं तो यही prefer करता हूँ कि load bearing structure कम बना हो load bearing structure में जादा cracks देखने को मिलते हैं तो column जब आपने provide की होंगे तो जो load होगा वो column पर जाएगा दिवार पर नहीं जाएगा जहां cut out होगा आपका जहां window होगी वहाँ ये crack एक से crack देखने को कम मिलते हैं तो mainly यही crack मैंने जो कहा आपके जो लगबग 4 mm से 6 mm जो crack दिखते हैं वो mostly किसे आते हैं यहां जो आपने joint provide किया होता है ब्रिक में वो proper वेसे नहीं किया होता है उसकी बएस से settlement हो यह यह footing mainly footing settlement से ही वो crack देखने को मिलते हैं और बाकी जो 3 mm से छोटे crack होते हैं वो उनकी कोई इतनी जादा समस्या नहीं है लेकिन आप उनको सह कर सकते हो इसी डॉक्टर फिक्सिर पेस से बाकी वो आपके घर के लिए इतने हनीकारिक नहीं होते हैं वो mostly आते हैं जहां तो आपने क्यूरिंग प्रॉपर वेस नहीं की जहां तो ज्यादा घर तो आती है कि प्लास्टर अच्छे से किया नहीं उसमें जो sand cement की ratio प्रॉपर इतनी ज़्यादा नहीं होती है और इसके related कुछी भी question पूछने आप comment करो में उसका reply जूरू करूँगा thank you guys